हेलो स्टूडेंट, वेलकम बैक एन आर इंग्लिश क्लास लास्ट टेम हमने क्या कहता है, प्रेजेंट इंडेफिनेट टेंस किये थे उसमें मैंने आपको रूल्स समझाय थे, कौन से रूल्स फॉलो करेड़ने होते हैं, कौन सी हेल्पिंग वब लगती है और कहाँ पर S और ES का यूज किया जाता है, लेट्स स्टार्ट, टुड़े हम क्या करेंगे, टुड़े वी विल्ट ट्रांसलेट टेंस, ये संटेंस मैंने हिंदी में दिये आपको वाक्य, इनको हम ट्रांसलेट करेंगे, कि इसमें प्रेजेंट इंडेफिनेट टेंस में ही, टिके, ये सिंपल है, इसके अंदर मैंने नेगेटिव दिये हैं, प्लस डबलेज फ्रामली वर्ट के भी कुछ कोशन्स दिये हैं, स्टार्ट करते हैं, तुम शत्रंज खेलते हो, मैंने इनके सासथ आपको हाल्पिंग ये भी दिये, वर्प्स भी दिये, कि किन चीज़ों क क्या-क्या बोलते हैं, ठीके, खेलने का मतलब प्ले, बजार, मार्कीट, छूट, बोलना, टेल, अ, लाए, जाना, गो, शोर, नॉइस, कब, वेन, इनके साथ अगर नेगेटिव सेंटेंस होता है, तो डूड़ जरूर लगेगा आपका, ठीके, साथ में डबलो फैमली वर् कुछ भी है का, उसके साथ भी helping work जरूर लगेगी, फर्स्ट, तुम शत्रंज खेलते हो, तो तुम का मतलब क्या होता है, आपका, यू, खेलने का मतलब क्या है, प्ले, यू, प्ले, शत्रंज को क्या बोलते हैं, इंग्लिश में, चेस, ओके, क्या बोलते हैं, चेस, तो क्य आपका क्या है, सिंपल सेंटेंस है, इस तरीके से हम क्रिकेट खेलते हैं, आप खुद बनाएंगे इसको, यहाँ पे मा बजार जाती है, तो मा कौन है, थर्ड परसन है, इसकी helping work में, यहाँ पे वर्ब जो भी use करोगे, इसमें s और yes का use भी होगा, तो ध्यान से करेंगे इ यह आप खुद करेंगे, अब क्या वे शोर मचाता है, यह मैं आपको कराती हूँ, खुद, देखिए, सबसे पहले अगर स्टार्टिंग में क्या वर्ड है, तो इसके लिए वाट यूज नहीं करेंगे, क्या यूज करते हैं, जो भी helping work होती है, वो, तो देखिए, वह कौन में third person, उसके साथ do, नहीं use होता, does, does he, ठीक है, शोर मचाना, make a noise, ठीक है, तो यह क्या बन गया, यह बन गया आपका question, क्या वह शोर मचाता है, does he make a noise, okay, then इसकी बाद है, कि मैं पुस्चक नहीं पढ़ता हूँ, मैं क्या होता, I, पुस्चक क्या होती है, book, नहीं क्या होता, not, जब भी नहीं आया, तो हम क्या use करेंगे, do या does का use करेंगे, यान की helping form, तो यह बन गया, I do not study the book, okay, तो यहाँ पर वे बजार कब जाते हैं, यह आप खुद बनाएंगे, तो जितने मैंने आपको समझा है, वह आप करेंगे, और बाकी, खुद अपन previous वीडियो की helping walk, आप helping box देखेंगे, साथ में rules follow करेंगे, अगर rules आपको अच्छे से याद होंगे, तो आप यह सारे translate easily कर पाएंगे, तो bye bye student, have a great day.